हलो फ्रेंट्स जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि आज 28 जूम 2022 को और 29 जूम 2022 को GST काउंसिल की मीटिंग हो रही है और इस GST काउंसिल की मीटिंग में कुछ चीज़ें निकल करके आ रही हैं जिसके सम्बंद में आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं और इसके साथ साथ आप को ये भी बताते चलें कि अभी कल भी GST काउंसिल की मीटिंग है तो कुछ अपडेट्स आज मिल पाए हैं और कुछ अपडेट्स कल मिल पाएंगे इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि जो ये GST काउंसिल मीटिंग के अपडेट्स मिल रहे हैं ये फाइनल नहीं है क्यों क्योंकि इससे संबंदे जब notifications आएंगे तो उन में सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा clear हो पाएंगी लेकिन फिर भी जो चीज़ें निकल करके आ रही हैं वो चीज़ें मैं आप लोगों के साथ discuss करने वाला हूँ सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि GST Council agrees to ease compliances bottlenecks for e-commerce suppliers तो आप लोगों को मालूम है कि e-commerce supplier के लिए जो GST का registration है वो mandatory था और उनको composition scheme भी नहीं मिलती थी तो इसके संबंद में GST Council इस बात पर विचार कर रही है कि जो है e-commerce suppliers के लिए जो compliances हैं उनको कम किया जाए और उसके संबंद में आगे और discussion होगा तो आगे जानकारी मिलेगे GST Council allows e-commerce suppliers to register under composition scheme to ease registration and reduce tax output तो इसके साथ साथ जो e-commerce operator हैं उनको composition scheme भी दी जा सकती है और इस से संबंदे उनका registration भी आसान किया जा सकता है इसके अलावा GST Council allows amendments in GSTR 3B monthly GST resistance to be five by taxpayer देगे जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि सबसे ज्यादा दिक्कत जो थी वो थी GSTR 3B amend नहीं होता था कोई भी mistake आपके द्वारा हो गई तो फिर उसके लिए बहुत बड़ी मुसीवत का सामना करना पड़ता था तो GST Council ये भी allow करने वाली है या allow कर रही है कि जो GSTR 3B है उसमें भी amendment किया जा सकता है ये एक बहुत अच्छी ख़बर हो सकती है GST Council allows government run NIC as another platform to register e-invices e-invices में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी इसलिए उसके लिए अलग सी platform भी बनाने के बारे में GST Council बात कर रही है Council agrees to have 6 invoice registration portal to come in action in next 6 months अगले 6 महीने के अंदर जो e-invices से सम्बंदेत है उसके लिए 6 portal और बनाए जाएंगे जिससे यह आसानी से किया जाया जैसा कि आप देखते हैं कई बार जो e-invices का portal है वो ठीक से काम नहीं कर पाता है तो आगे 6 महीने में 6 और e-invices portal बनाए जाएंगे Council agrees to empower both center and state to issue so-called notice despite whether the taxpayer does not fall in their jurisdiction measures to plug leakage अब एक यह बहुत बड़ी समस्या थी कि GST Council ने इसको दूर करने की कोशिस की है कि center और state दोनों जो है so-called notice जारी कर सकते हैं जिसके jurisdiction में आ रहा है या नहीं आ रहा है तो दोनों ही चाए GST state में आ रहा हो चाए center में आ रहा हो दोनों ही उस पर notice जारी कर सकते हैं क्योंकि जो इसमें tax leakage हो रहा था उसको बंद करने के लिए इस तरीके का विचार किया जा रहा है इसके साथी साथ बहुत सारे tax rate पे भी उनोंने काम किया है बहुत से rate realization किये है inverted duty structure पर भी काम किया है उस पे हम लोग आगे चर्चा करने वाले हैं इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहे जिससे ये पूरी चर्चा आपके साथ विस्तत रूप से की जा सके जैसा कि आप देख रहे हैं जिसकी council meet updates tax rate revision approved कौन कौन से approve किये गए हैं वो हम लोग देखते हैं tax as the rate of 18% on checks, lose or in book form चाए lose हो चाए book form में हो उनमें अभी तक tax नहीं लगता था उसमें अब checks और lose in book में 18% tax लगाया जाएगा withdrawal of exemption on service by department of post except postcards envelopes less than 10 gram तो केवल इन चीजों को छोड़ करके envelop postcard को और 10 gram से कम के envelops को छोड़ करके बाकी सभी पर GST लगाया जाएगा यानि जो exemption था वो withdraw कर लिया जाएगा increase in GST on e-waste form 5% to 18% इस पे 5% था e-waste पे उस पे 18% लगाया जाएगा withdrawal of exemption to service provided by RBI, CBI, IRDAI, FSSAI इन सब पे जो exemption दिया जाता था इनकी services में वो भी withdraw कर ली जाएगी hotel accommodation ये एक बड़ी कबर हो सकती है hotel accommodation below rupees 1000 भी tax at 12% अभी तक hotel accommodation में जो 1000 रुपई से कम के rooms होते थे उस पे कोई tax charge नहीं किया जाता था अब उस पे भी 12% tax लिया जाएगा withdrawal on GST exemption on storage and warehousing of taxable goods like sugar, natural fiber ये जो है इस पे भी जो GST exemption था वो withdraw किया जाएगा withdrawal of exemption on service like fumigation of warehouse इस पे भी exemption withdraw किया जाएगा withdrawal of exemption to business class air travel for northern states जो इन states को इसमें exemption मिलती थी वो भी withdraw कि जाएगी withdrawal of exemption on road and rail transport when such services are input for business तो इन पर भी road और rail transport पे जो भी exemptions मिलते थे वो सारे withdraw कर लिये जाएगे withdrawal of exemption on services by way of slaughtering of animals इस पे भी जो exemption मिलता था वो withdraw किया जाएगा Input is created refund on account of inverted duty structure in edible oils called disallowed तो ये भी inverted duty structure इस पे काम नहीं करेगा इसे disallowed किया जाएगा GST council approves to replace the term branded जो branded पे था वो branded की जगे पर इस word को replace किया जा रहा है और यहाँ पर लेके आ रहा है प्री packaged and leveled for retail sale to avoid disputes branded cereals food attract 5% GST currently तो इस पर भी ये word change किया जाएगा जिससे इस dispute को खतम किया जाएगा एक्जम्शन फर food items cereals sold loose or unleavened continued इन पर केवल एक्जम्शन continue रहेगा बाकी सभी पर withdraw कर लिया जाएगा tax increase LED lamps, ink, knives, blades, power driving pumps, dairy machinery from 12% to 18% इन सब पर tax increase किया जाएगा और 12% की जगए पर अब 18% लगाया जाएगा tax increased on milling machinery for sales from 5% to 18% इस पर भी tax increase किया जाएगा और 5% की जगए पर अब 18% लगाया जाएगा tax increase on solar water heater, finished leather from 5% to 12% यानि solar water heater और finished leather पर भी tax increase किया जाएगा जो 5% था उसे बढ़ा करके या 12% किया जाएगा Tax increase on work contract services supplied to government local authorities to 18% to correct inversion तो इस पर भी tax increase किया जाएगा Tax increase on specified goods for petroleum from 5% to 12% on input goods to correct inversion तो ये सारे चीजें निकल करके आ रही है जिस पर tax बढ़ाया जाएगा या जिन चीजों पर exemption दिया जा रहा था उन चीजों पर exemption वापस लिया जाएगा तो ये चीजें निकल करके आएगा जो मैंने आपके साथ discuss की हो सकता है इनमें कुछ चीजे अभी उतनी correct ना हो कुछ incorrect हो सकती है क्योंकि ना तो इसका अभी तक press release आया है ना ही कोई इसकी अत्राइश सूचना ही है जो सूचना है प्राप्त हो रही है उसके आधार पर मैं आपके साथ discussion कर रहा हूँ जैसे जैसे इसकी अधिकत जानकारी म आपके साथ दुबारा उपस्तित होंगा और फिर से इस पर चर्चा करूंगा थैंक यू